नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है। दिल्ली में निजामुद्दीन इलाके में स्थित tablighi jamaat के मरकज में coronavirus के संक्रमण से अफरा तफरी मच गई। इसके बाद गृह मंत्रालय ने कड़ा फैसला लेते हुए आदेश दिया है कि पर्यटक वीज़ा पर धर्म के प्रचार को टूरिस्ट वीज़ा का उल्लंघन माना जाएगा। गृह मंत्रालय के इस फैसले के अनुसार टूरिस्ट वीज़ा पर तबलीगी गतिविधियों की अनुमति नहीं दी जाएगी। गृह मंत्रालय ने कहा है कि इस जमात में जो विदेशी ठीक पाए जाएंगे उन्हें वापस उनके देश को भेज दिया जाएगा। गृह मंत्रालय के मुताबिक देश में अभी 2000 विदेशी हैं जो तबलीगी से जुड़े 70 देशों से आए हैं। इन्होंने मलेशिया के कुआलालंपुर में मार्च के पहले सप्ताह में एक बैठक में भाग लिया था। यहीं से इनके कोरोना संक्रमित होने की संभावना है। ये सभी विदेशी नागरिक दो से छह महीने के पर्यटक वीज़ा पर हैं। इनमें सबसे ज़्यादा विदेशी नागरिक चार सौ तिरानवे बांग्लादेश के, चार सौ बहत्तर इंडोनेशिया से, 150 मलेशिया और 142 थाईलैंड के हैं। गौरतलब है कि तबलीगी में शामिल हुए करीब 24 लोगों को coronavirus से पीड़ित पाया गया था। 12 मार्च से लेकर 13 मार्च के बीच यहाँ एक धार्मिक कार्यक्रम हुआ था, जिसमें 1500 से 1700 के करीब लोग शामिल हुए थे। इनमें 1073 को निकाला जा चुका है। अभी तक 334 लोगों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है, जबकि 700 लोगों को क्वारंटाइन में रहने के लिए कहा गया है। इनमें छह लोग पहले ही तेलंगाना के लिए निकल गए थे, उनकी मौत हो चुकी है। अब सरकार ने यहाँ हुए कार्यक्रम को लेकर जानकारी खंगालनी शुरू कर दी है। लॉकडाउन और इतनी पाबंदियों के बावजूद इस तरह के कार्यक्रम आयोजित करना अपराध है। इसी के चलते दिल्ली सरकार ने मरकज के मौलाना के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की इजाज़त दे दी है। इधर एक सप्ताह पूरा होने पर देश में लागू लॉकडाउन 21 दिनों के लॉकडाउन की मियाद बढ़ने की चर्चाओं पर सरकार ने कहा है कि यह पीरियड नहीं बढ़ेगा। कैबिनेट सचिव ने एक बयान में कहा था कि सरकार का लॉकडाउन बढ़ाने का कोई प्लान नहीं है, लेकिन तबलीगी प्रकरण के बाद संक्रमण क्या रुख लेगा देखना होगा। हो सकता है सरकार लॉकडाउन बढ़ाने के लिए मजबूर हो जाए। चलते चलते एक नज़र डाल लेते हैं भारत और दुनिया में कोरोना की स्थिति पर। देश में coronavirus के मामलों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है और यह आंकड़ा बढ़कर 1600 के पार पहुंच गया है। इस खतरनाक covid-19 महामारी से अब तक देश भर में जहां 35 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 123 लोग पूरी तरह से ठीक हो गए हैं या फिर उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। उधर coronavirus पूरी दुनिया में कहर मचा रहा है। विश्व के अधिकांश अब तक एक देशों में ये फैल चुका है। coronavirus का प्रकोप थमने का नाम नहीं ले रहा।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।